पूरे प्रदेश भर में प्रथम वर्ष के परीक्षा परिणाम में देरी और 80 प्रतिशत छात्र फेल होने पर छात्रों ने विश्वविद्यालय प्रशासन पर छात्रों के भविष्य खराब करने का आरोप लगाया है। ऐसे में छात्रों ने विश्वविद्यालय प्रशासन से रिवॉल्वेशन की फीस माफ करने की मांग की है। छात्रों ने रिवॉल्वेशन के लिए तिथि निर्धारित करने की भी मांग की है ताकि रिवॉल्वेशन का रिजल्ट जल्द जारी हो सके।
देखिए, अगर बात अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की करें तो जैसे कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद सामाजिक तौर, राष्ट्रीय तौर कॉलेज की अंडर, अंडर काम करे तो ऐसे ही करता रहेगा और ऐसे भी आगे भी करता ही रहेगा। और जो हमारी बात निकली है एच में जो रिज़ल्ट ख़राब गया या लेट रिज़ल्ट आया या उस पर कंपा ऐसा कहा जा रहा है कि कंपार्टमेंट या जो फेल विद्यार्थी है वो रिवॉल्यूशन की फ़ीस भरे तो उस पर जो हमारी तीन सौ फीस ली जा रही है। सबसे पहले तो यही इन्हें देखना चाहिए कि जब छः महीने बाद इनका रिज़ल्ट आ रहा है, इसे बताना क्या चाहते हैं कि इसमें है क्या और मतलब इसमें जो अक्सर जो है मेन जो प्रॉब्लम है क्या है वो सामने नहीं आ रही है। और इसमें जो हमारी जो एच पी यूनिवर्सिटी है उसे इस बात पे शर्म करनी चाहिए कि ये किस प्रकार की जो हमारी जो शिक्षा है इससे मतलब छात्र अगर पढ़ना भी चाहे तो कैसे पढ़ेगा और ना उसको अपनी सेकंड ईयर का पता है ना उसको अपनी फ़र्स्ट ईयर का पता है। इससे मैं इनसे ये मांग रखता हूँ, अगर बात करें रिवॉल्यूशन की फ़ीस की, अगर रिवॉल्यूशन अगर छात्र भरता भी है तो जो हमारी रिवॉल्यूशन की फ़ीस है उसको फ्री किया जाए। धन्यवाद। और ए पी ये भी मांग रखती है कि अगर एच पी यूनिवर्सिटी रिवॉल्यूशन या कंपार्टमेंट की जिस चीज़ की बात करती है, अगर उस पर तीन सौ अगर फ़ीस लेती है तो उस फ़ीस को जो ए पी चाहती है कि वो यूनिवर्सिटी जो है माफ़ करे, ताकि जो हमारे गरीब छात्र है, कई प्रकार के ऐसे छात्र हैं, तीन सौ अगर ऐसे ही आठ पेपर जैसे होते हैं, उसमें अगर बच्चा तीन सौ तीन सौ करके अगर कहाँ हज़ारों में बात पहुँच जाती है। इसलिए मैं जो एच पी यूनिवर्सिटी है उससे ये मांग रखता हूँ ए पी के थ्रू कि जो हमारी फ़ीस है उसको जल्द से जल्द फ्री किया जाए ताकि बच्चा अपने रिवॉल्यूशन के पेपर है वो भर सके।
छात्रों की मांग है कि ये फ़ीस माफ़ हो जानी चाहिए क्योंकि बहुत सारे गरीब छात्र हैं और कईयों को तो दो दो बार मतलब दो सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट आई, इस तरह से तो गलत है ना ये। इस बार जो प्रथम वर्ष का रिज़ल्ट निकला है एच द्वारा तो उसमें बहुत ज़्यादा छात्र फेल हुए, कईयों को कंपार्टमेंट आई है तो एच ने बहुत ज़्यादा फ़ीस बढ़ाई हुई है। तो छात्रों की ये मांग है कि रिवैल्यूएशन की फ़ीस माफ़ कर दी जाए क्योंकि बहुत ज़्यादा गरीब छात्र है।
सर अगर हम देखें किसी एक सब्जेक्ट में तो उसमें 80 प्लस या 85 प्लस मार्क्स आ रहे हैं, जबकि हम दूसरे इजी सब्जेक्ट देखें तो उसमें 60 भी क्रॉस नहीं हो रहे हैं। है, हो रही है, पर ऐसा नहीं है कि हर जगह बच्चों की ही गलती हो, पर कहीं ना कहीं तो है अनियमितता देखी जा रही है। आप देख सकते हैं कि तीन महीने लगेंगे और अभी हाउस टेस्ट होने वाले, रिवॉल्वेशन, अगर हम रिवॉल्वेशन की देखें तो इसमें फीस भी तीन सौ रुपये है और हाँ जी, और तीन महीने भी लग रहे हैं। अब अब हम देखिए कि हाउस टेस्ट भी आ गए हैं, फिर एग्ज़ाम भी हो गए, तो बच्चे ना फर्स्ट ईयर के रहे ना सेकंड ईयर के लिए, तो अब करें तो क्या करें।
बोलो।
विश्व विश्वविद्यालय को इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि जो ये री इवॉल्वेशन है वो फ्री ऑफ कॉस्ट हो और जल्द से जल्द हो, ताकि विद्यार्थी अपने आगे का समय से वो मतलब पढ़ाई कर सके।
सर मेरा नाम शालू देवी है और हम बीए फ़र्स्ट ईयर के छात्र हैं और हाल ही में जो एचपीयू ने रिज़ल्ट घोषित किया सर, उससे सभी को जो है बहुत ही निराशा महसूस हुई है। अ, कोई भी खुश नहीं है रिज़ल्ट के परिणामों से। एक तो सर पहले क्वेश्चन पेपर लीक होने की वो बात हुई थी, उससे बच्चे पहले ही परेशान थे। फिर बाद में सर एग्ज़ाम ही बड़ा लेट हुआ। फिर जब एग्ज़ाम लेट हुआ सर तो एक तो बच्चे ऐसे इंतज़ार कर रहे हैं अ, क्या बोलते हैं रिज़ल्ट का, तो रिज़ल्ट आया तो सर इतना मतलब सर अ, बहुत ही अजीब रिज़ल्ट आया सर, जिससे मतलब ज़रा भी खुशी महसूस नहीं हो रही कि हमने इत- इस तरह से मतलब जितने बच्चे सर उन्होंने इतना ख़राब भी नहीं किया था सर कि परिणाम इतना बुरा आया है सर। इतना ही नहीं सर, और मैं अगर बताऊं तो एक तो सर ये रिज़ल्ट इतना लेट आया है, अब जो बच्चे सर फेल हुए हैं या जिनको कंपार्टमेंट आई है सर, अब वो ना तो आगे जाने को रहे ना पीछे आने को रहे सर। क्योंकि सर अब देखो अम, हाल ही में जो है अ, क्या बोलते हैं हाउस टेस्ट की जो माइनर टेस्ट है वो जो है बारह दिसंबर को होने वाला है। अब ऐसे हालात में बच्चे तैयारी कैसे करेंगे सर? उनने तो पूरा साल सेकंड ईयर का पढ़ लिया, अब वापस वो फर्स्ट ईयर में जाएंगे, फर्स्ट ईयर में एडजस्ट कैसे करेंगे सर? ऊपर से जो है कहा जा रहा है कि री इवेलुएशन करो, तो सर उसमें भी तो तीन महीने लगेंगे ही लगेंगे, तब तक बच्चा क्या करे सर? बहुत से क्वेश्चन चल रहे सर दिमाग में कि मतलब सर उम्मीद ही नहीं की थी, जैसे मतलब अ, ख्वाब या सपने में भी नहीं सोचा सर कि परिणाम ऐसा आएगा सर। हालांकि सर हम मानते हैं कोरोना काल था, अ, कहीं कुछ लोगों का मानना है कि कोरोना काल में बच्चों की पढ़ाई नहीं हुई सर, बट सर मैं कहना चाहती हूँ कि ये गलत है सर। ऑनलाइन क्लासें तुम्हारी प्रॉपर लगी थी ना सर, और जिन बच्चों ने पढ़ना सर वो तो फिर कहीं से भी पढ़ लेते हैं, और जिन बच्चों ने बेहतरीन करना सर उन्हें बेहतरीन से बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है सर। पर कई जगह देखा जा रहा है सर कि कुछ बच्चों की ये शिकायतें आ रही है कि हमने अच्छा नहीं किया था, हमारे इस एग्ज़ाम में अच्छे नंबर है, और जो अच्छा किया था उसमें जो है एग्ज़ाम में गंदे नंबर है सर। सर अ, मैं ये कहना चाहूँगी कि एक्सपेक्टेशन तो ज़्यादा नहीं, मतलब इतनी ज़्यादा नहीं थी सर। अ, हम चाहते थे कि जैसे हमने जो एग्ज़ाम दिया, हम में से जो है बहुत से बच्चे जो है फाइव हंड्रेड में अटके हुए हैं, फाइव थर्टी नाइन में अटके हुए हैं, जबकि सर जो हमने एग्ज़ाम दिया है, अ, जिस हिसाब से हमने एग्ज़ाम दिया है, जिस हिसाब से हमने अटैम्प्ट किया था, उस हिसाब से हमारी उम्मीदें थी कि कम से कम छः सौ तो सर क्रॉस हो जाए, ऐसी उम्मीदें थी सर। क्योंकि सर जब बच्चा एग्ज़ाम करता है उसे खुद पर विश्वास होता है कि उसने कहाँ क्या गलत किया है, कहाँ क्या सही किया है सर। वो जानता है कि उसने कौन सी चीज़ में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, किसमें गलत परफॉर्मेंस किया है। और बच्चे सर खुल के बोल रहे हैं कि जिस पेपर में हमारे को कंपार्टमेंट नहीं आनी चाहिए थी उस एग्ज़ाम में हमारे को कंपार्टमेंट आ रही है, और जिसमें नहीं आनी चाहिए थी उसमें सर क्या ही बोले। सर अब हमारी तो एच पी यू से एक ही दरख्वास्त है सर कि वो बच्चों के बारे में सोचे सर, क्योंकि एक बात कहें सर तो हम नहीं चाहते सर हमारा भविष्य बर्बाद हो, और हम चाहते हैं कि एच पी यू पर जो हमारा विश्वास है वो भी बना रहे सर, क्योंकि एच पी यू का मुख्य उद्देश्य तो सर यही है ना कि बच्चों का विकास हो, उनका शिक्षा का विकास हो। तो सर हमारी तो हाथ जोड़ के यही विनती है एच पी यू से कि कोई सही फैसला ले सर, जो हक में हो सर।
क्योंकि सर एचपीयू को जो हमारा विश्वास है वो बना रहना चाहिए सर, क्योंकि यदि इस तरह विश्वास घटता गया तो हमारे लिए तो ये हानिकारक हो गया ही होगा, शायद एचपी वालों के लिए भी सर ये मुश्किल हो जाएगी सर। हमारे कहने का मतलब ये नहीं सर कि एचपी वाले गलत है, ये गलत है, वो गलत की बात नहीं है सर। बात बच्चों के हक की है, बात बात बच्चों के शिक्षा की है और बात बच्चों के विकास की है सर। हाँ जी।
भविष्य की बात है ना।
और आ, ये जो है बच्चों के भविष्य का सवाल है सर, तो कहीं ना कहीं जो है इस पर जो निर्णय लिया जाएगा अब वो ध्यानपूर्वक लिया जाए सर, ताकि बच्चों को फिर से निराशा हाथ ना लगे सर।
एक तो सबसे पहली बात ये कहना चाहूँगा कि जो लॉकडाउन के बाद जो क्लासें यहाँ कॉलेज में लगी थी तो वो पूर्ण रूप से नहीं लगी थी। हफ्ते में या तो एक बार क्लास लगती थी या तो दो बार लगती थी, जिस कारण से सिलेबस कवर करना भी बहुत मुश्किल हो चुका था। उसके बावजूद हम देखा जाए तो हमारा जो पेपर वगैरह जो हमने दिए थे वो हमने अच्छी तरह से दिए थे। इसके बावजूद भी जो हमारी चेकिंग है वो ढंग से नहीं हुई है और जो रिज़ल्ट इन्होंने बोला था वो उन्होंने चालीस के चालीस दिनों या दो तीन महीने बोल सकते हैं आप कि उसके बीच में दे सकते थे, लेकिन इन्होंने रिज़ल्ट निकालने में भी बहुत देरी कर ली, जिस कारण से ना हम फर्स्ट ईयर के रहे ना सेकंड ईयर के लिए। जिन हम जैसे बच्चों ने जिन्होंने सेकंड ईयर में एडमिशन ली थी वो ना अब सेकंड ईयर का पढ़ सकेंगे ना फर्स्ट ईयर का, क्योंकि समय बीत चुका है, जिस कारण से हम अब फर्स्ट ईयर की एक पढ़ाई को कवर कर भी लेंगे लेकिन पूरी तरह से नहीं कर पाएंगे। जिस साहस से हम सेकंड ईयर में हुए थे, इस इस वर्ष हम सेकंड ईयर में हुए थे, तो हम सेकंड ईयर सेकंड ईयर में हमारी क्लासें जो है रेगुलर लग चुकी थी, जिस कारण से हमें जो सेकंड ईयर में पढ़ाया जा रहा था उसकी भी समझ नॉलेज अधिक हो चुकी थी। और अब हम एकदम से फर्स्ट ईयर में आ गए हैं। ऊपर से एक मुद्दा ये भी उठ रहा है कि रिवॉल्वेशन रिवॉल्वेशन के लिए हम भरेंगे तो उसके लिए भी हमसे पर पर पेपर तीन सौ रुपये चार्ज किए जा रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। अगर रिवॉल्वेशन करनी है तो कृपया करके फ्री में करें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं हम जैसे कि कई इसको एफर्ट नहीं कर पाएंगे, कई गरीब परिवार से। तो मेरी यूनिवर्सिटी से ये यही प्रार्थना है कि अगर आप रिवॉल्वेशन करना चाहते हैं तो इसे फ्री में करें या फिर इसे माफ़ कर दें।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।